Welcome TechVideo Guru, मैं आपका टीचर विकास आपका अपने चैनल में एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो स्टूडेंट, आज आपको एक लेटेस्ट अपडेट देनी है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी उन बच्चों के लिए जो बच्चे JULY 2023 में एग्जामिनेशन पास किए हैं और जो Protsahan Puraskar जो आपको मिलता है SCHOLARSHIP नालट की तरफ से दी जाती है, तो उसके फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो गए हैं फाइनली। अभी मैंने वेबसाइट पर चेक किया तो उसका फॉर्म है वो एक्टिवेट कर दिया गया है और उसको जो अप्लाई करने की तारीख होती है 45 डेज़ के अंदर आपको अप्लाई करना होता है, ठीक है। तो रिजल्ट आपका 1 नवंबर को डिक्लेयर हुआ था, तो 1 नवंबर से ना देखते हुए, क्योंकि 1 नवंबर को ये फॉर्म ओपन नहीं हुआ था, या हो सकता है हो गया हो, बहुत से बहुत सी प्रोफाइल में ओपन नहीं हो रहा था, तो 45 डेज़ के अंदर आपको इसको भेजना है, ठीक है। अभी 45 डेज़ नहीं हुए हैं फ़िलहाल, तो जो भी बच्चे हैं फटाफट अपना भेज सकते हैं Protsahan Puraskar. तो किसको किसको मिलेगा उसकी एलिजिबिलिटी देख लेते हैं, क्या क्या जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसको देख के आप इसको फिलअप कर सकते हैं। तो ये कुछ इसमें इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं किसको किसको ये मिलेगा वो आप लोग देख लीजिए फटाफट। तो Protsahan Puraskar स्कीम जो होती है वो आपकी एससी कैंडिडेट, एसटी कैंडिडेट और फिजिकल कैंडिडेट जो भी होते हैं, और आपके हैंडीकैप्ड, हैंडीकैप्ड कैंडिडेट और आपके फीमेल स्टूडेंट जो होते हैं, और जो सिर्फ और सिर्फ institute के माध्यम से वो कोर्स करते हैं OABC LEVEL का, उनको ये जो है पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो ये आपको नोट करना है, फीमेल कैंडिडेट को मिलेगा और SC ST physical handicapped candidate हो और जो institute से कर रहे हों उनको ही ये पुरस्कार दिया जाता है। बाकी आप अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करके चेक कर सकते हैं, अगर फॉर्म ओपन होता है आपकी प्रोफाइल में तो इसका मतलब आप एलिजिबल हैं, अगर नहीं होगा ओपन तो आपको वो मैसेज शो करेगा you are not eligible for Protsahan Puraskar, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे देखिए दी गई है, सेम चीज़ यहाँ पे दिया गया। institute से आपको फुल टाइम जो कोर्स है वो करना है तो ही आपको जो है इसमें ये मिलेगी, ठीक है। और candidate shall have to clear the paper first attempt में आपका जो है वो पेपर क्लियर होना चाहिए। जैसे आपने मान लीजिए 2 पेपर पास किए हैं एक बार में, तो आपको उन 2 पेपर की जो भी है पुरस्कार वो दिया जाएगा, ठीक है। और इनकम ऑफ द पेरेंट्स की जो है यहाँ पे होनी चाहिए 2.50 लाख पर एनुअल के अनुसार होनी चाहिए, इससे ज़्यादा में अगर आएगा तो फिर आपको नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो ये 3 कंडीशंस हैं, ये 3 कंडीशन अगर आपके प्रोफाइल से मैच करती हैं तो ही आप इसको अप्लाई करें, ठीक है। उसके बाद सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन जो भी है आपका वो कैसे आपका किया जाएगा, तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर जो है जो आपने प्रोफाइल में दिया होगा उसको वेरीफाई करना होगा, रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस उसको वेरीफाई करना पड़ेगा, self attested scan copy of जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में रहेगी आपकी एससी एसटी की जो भी है, और सेल्फ अटेस्टेड आपकी स्कैन कॉपी लगेगी पीडब्ल्यूडी से अगर है तो, या और सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपकी प्रूफ ऑफ इनकम जो भी आपके फादर की होगी वो आपकी लगेगी। तो ये तीन, चार ये पांच डॉक्यूमेंट हैं, ये आपको वेरीफाइड करने हैं सेल्फ, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए अमाउंट दिया गया है, कितना कितना अमाउंट जो आपको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो O LEVEL के लिए एक साल का जो कोर्स है उसमें जो आपको टोटल पुरस्कार दिया जाता है बारह हज़ार रुपये आपको मिलता है, ठीक है। जो पहली इंस्टॉलमेंट आती है वो छः हज़ार की आती है, दूसरी आती है आपकी छः हज़ार की। तो इस प्रकार से होता है। यानी कि अगर आपने अभी जुलाई में दो दो एग्ज़ाम पास किए होंगे तो उसका फिफ्टी परसेंट आपको मिल जाएगा। अभी नए रूल के अनुसार अभी आपको दिखाएंगे। और फिफ्टी परसेंट जब आपकी कहीं किसी कंपनी में ज्वाइनिंग होगी तो आपको मिलेगा, अगर ज्वाइनिंग नहीं होगी तो नहीं मिलेगा, ठीक है। और a level में दस मॉड्यूल के अगर आप पास करते हैं तो उसमें आपको तीस हज़ार का पुरस्कार मिलता है, जिसमें नौ, नौ और बारह करके आपको तीन इंस्टॉलमेंट मिलती है, ठीक है। तो इसके लिए जो अभी नया रूल जारी किया गया पच्चीस अप्रैल 2023 को, उसको देख लेते हैं। उसमें जो नालेट ने लिखा है पुरस्कार के लिए, with the respect of NIELIT Protsahan Puraskar scheme which is applicable for S C S T P W और फीमेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। और जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं उनका जो है फिफ्टी परसेंट जो है वो आफ्टर एग्ज़ाम पास के बाद आपको मिल जाएगा, और फिफ्टी परसेंट जो है आप प्रूफ करेंगे, आप कोई प्रूफ देंगे जब आप कहीं एम्प्लॉयमेंट हो जाएंगे, यानी कि आफ्टर पासिंग ऑफ एग्ज़ाम कहीं आप जॉब में लग जाएंगे या प्राइवेट कंपनी हो या सरकारी कहीं पे भी, तब आपको वो इशू किया जाएगा, फिफ्टी परसेंट अमाउंट आपको तब दी जाएगी। तो ये नालेट ने रूल लगा दिया है, ठीक है, जो कि जनवरी 2023 एग्जामिनेशन से लागू हो गया है। तो अब जो भी जुलाई में बच्चे अप्लाई करेंगे तो 50 परसेंट उसका, यानी कि मान लीजिए छः हज़ार आपकी एक बार बनती है तो छः का तीन हज़ार आपको मिल जाएगा। और या फिर इस प्रकार से हो सकता है कि छः हज़ार आपको इस समय मिल जाए और छः हज़ार आपको बाद में मिले ज्वाइनिंग के बाद, या इसी में से आधा करके आपको मिले। तो ये रूल आपको पता चल जाएगा जब आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से है, आधा आपको मिलेगा, फिफ्टी फिफ्टी आपको ज्वाइनिंग के बाद ही मिलेगा। तो प्रोसीजर आपको कैसे करना है ये आपको बता, देखिए यहाँ पे लिखा गया एप्लीकेशन जो है फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर आफ्टर रिजल्ट आपको इसको अप्लाई करना होता है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें जो इसमें दी गई हैं वो आपको अप्लाई करनी है। तो अप्लाई करने के लिए आपको कहाँ जाना है, इसको अप्लाई करने के लिए आपको अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करना है। अगर आप institute से हैं चाहे Direct हैं, सभी का प्रोफाइल में कोर्स वाला ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। और यहाँ पे अप्लाई फॉर लिखा है Protsahan Puruskar, अगर आप अप्लाई कर चुके हैं तो Protsahan Puruskar का स्टेटस यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। और जब आप पास कर लेंगे, यानी कि आफ्टर एग्ज़ाम पास करने के बाद अप्लाई करेंगे, और जब आप कहीं ज्वाइनिंग ले लेंगे तो ज्वाइनिंग के बाद जो देखिए यहाँ पे अपलोड पुरस्कार प्लेसमेंट डिटेल, ठीक है, जो भी आपका प्लेसमेंट होगा वो यहाँ से आपको अपलोड करना है। उसके बाद जो फिफ्टी परसेंट अमाउंट है वो आपको लास्ट वाले कॉलम से मिल जाएगा। तो पहले बार में आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, अप्लाई फॉर पुरस्कार, इस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार से पीडीएफ आपके सामने आ जाएगी। डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है और प्रोसीड पे क्लिक कर देना है।
तो देखिए इस प्रकार का एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने आ जाएगा। अब इनके में क्यों ओपन हो क्या रहा है, तो देखिए जो स्टूडेंट हैं ये institute से हैं, नालेट शिमला से, और ये एससी कैंडिडेट हैं, ठीक है, तो ये एलिजिबल है। अब इनका देखिए दो चीज़ तो इनका एलिजिबल हो गया, एससी कैंडिडेट प्लस इनका institute से एडमिशन है। अब इनका जो एनुअल इनकम अगर 2.50 से एनुअल हो जाती है या बनवा लेते हैं जैसा भी है, अगर रियल है तो इनको मिल जाएगा इस Protsahan Puraskar. ये एलिजिबल है क्योंकि इनका अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे दो एग्ज़ाम इनने जो है जुलाई इन्होंने दो एग्ज़ाम पास किए हुए हैं JULY 2023 में, तो ये 100% एलिजिबल होने चाहिए। बस इनको इनकम का जो है अगर सही हुआ 2.50 के आसपास तो इनको मिल जाएगी। अब सबसे पहले देखिए इसमें करना क्या होता है, यहाँ पे आपका जो है ईमेल आईडी पे आपको सेंड करना है पासवर्ड, पासवर्ड आएगा उसको वेरीफाई करना है, मोबाइल नंबर पे करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर और एग्ज़ाम नेम यहाँ पे देखिए JULY 2023 है और एनुअल इनकम यहाँ पे फिलअप करनी है, ठीक है। तो JULY वालों का ये फॉर्म है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी bank detail fill up fill up करनी है जो भी आपकी है, या अगर institute की देना चाहते हैं तो institute की दे दें। फिलहाल अपनी दे ज़्यादा बेस्ट रहेगा। यहाँ पे सारी आपकी बैंक डिटेल आ जाएगी और यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट का नंबर और उसकी डेट और यहाँ से जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, ठीक है। तो उसके बाद नीचे वाले में देखिए आपको टिक करना है, आपने दो मॉड्यूल पास किए हैं M3 और M4 का, तो दोनों को आपको टिक करके और इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है, और सेव कर देना है। यहाँ से आपका जो है फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा, इसमें कोई भी आपका चार्जेस नहीं लगता है। तो ये है प्रोसीजर आपका अप्लाई करने का Protsahan Puraskar के लिए। और ये कब तक आती है, तो इसमें आने में टाइम लग सकता है 6 से 12 मंथ, यानी कि साल भर आपका हो सकता है, लग सकता है आपको इशू होने में, ठीक है। तो कोई फिक्स टाइमिंग नहीं है, उसके लिए आप नाइलेट को मैसेज कॉल कर सकते हैं। तो ये है सिंपल सा तरीका आपको Protsahan Puraskar को अप्लाई करने का। और एलिजिबिलिटी मैंने बता दी है, 50% आपको पहले मिलेगा, 50% बाद में मिलेगा। तो इस प्रकार से जो आपको ये दिया जाएगा। तो जिनके में अप्लाई करने पर not eligible show हो रहा है, इसका मतलब उनकी प्रोफाइल में कोई दिक्कत है, यानी कि वो जनरल कैटेगरी के हैं, वो मेल कैंडिडेट हैं, वो Direct Student हैं, इसलिए आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो बाकी जो बच्चे हैं जिनके में इस प्रकार से ऑप्शन आ रहा है, फटाफट जाके उसको अप्लाई करें। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें, चैनल पर सब्सक्राइब कर लें और किसी प्रकार की अपडेट चाहिए तो इस WhatsApp नंबर पर मैसेज करके अपना प्रोजेक्ट वगैरह SUBMIT करवा सकते हैं।